नमस्कार जेहन दोस्तो आप सभी का एक बार फिर स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल सिवा ओनलाइन क्लासिस में दोस्तो आज की इस वीडियो में हम डिस्क्रस कर रहे हैं जमू एंड कस्मीर रैफल सोलजर जनरल डूटी का सेक्षन बी सेक्षन ए है जो दोस्तो इसके लिए हम अल्रेडी कल इस पर वीडियो बना के अपलोड कर चुके हैं अगर आपनो इस वीडियो को नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है जल्दी से जाकर देख लीजिए तो चलिए दोस्तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो ये 15 कोस्चन जो हैं दोस्तो सेक्षन ए में मैं इसको अल्रेडी इस पर वीडियो बना कर जैसे कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ अपलोड कर चुका हूँ आप उस वीडियो को भी जरूर देखें ठीक है तो आज हम डिस्कस करेंगे दोस्तो सेक्षन बी ठीक है तो सेक्षन बी डिस्कस करेंगे इसमें सामन विज्ञान के 16 से 30 कोस्चन होंगे चलिए दोस्तो कोस्चन नमर 16 की तरफ चलते हैं कोस्चन नमर 16 है BCG vaccination is used for the prevention of BCG TK का उपयोग डैस की रोगथाम के लिए किया जाता है ओप्सन हैं डेंगू, तपेदिक, टाइफाइड और प्लेग तो जल्दी से कमेंट करके बताइए कि BCG का जो टीका होता है दोस्तो वो किस की रोगथाम के लिए उपयोग किया जाता है तो कोस्चन नमर 16 का दोस्तो राइट आंसर होगा आपका option B तपेदिक ठीक है चलिए अगले कोस्चन के तरफ चलते हैं दोस्तो हम question number 17 question number 17 है हमारा chemical formula for laughing gas हास gas का राशाइनिक सूत्र है option से आपके N2O2, NO2, NO और N2O ठीक है तो आपको बताना है कि हास gas यानि कि laughing gas जो होती है उसका राशाइनिक सूत्र क्या होता है तो दोस्तो हास gas का राशाइनिक सूत्र होता है आपका N2O यानि कि nitrous oxide ठीक है तो question number 17 का right answer कौन सा होगा option D option दोस्तो मैं आपको बताऊं उससे पहले आपका जो answer है वो मुझे comment box में मिल जाना चाहिए ठीक है इसी से पता चलता है कि आपकी जो तैयारी है वो कितनी अच्छी level की है ठीक है चलिए question number 18 की तरफ चलते हैं दोस्तो रग्त में उपस्तित हीमोगलोबिन किस जटिल प्रोटीन से संपन होता है ठीक है रग्त में उपस्तित हीमोगलोबिन किस जटिल प्रोटीन से संपन होता है options हैं तावा, सोना, चांधी और लोहा ठीक है तो question number 18 का दोस्तो right answer होगा आपका option D लोहा ठीक है 18 number question का right answer आपका option D रहेगा चलिए अगले question के तरफ चलते हैं दोस्तो question number 19 question number 19 है which of the following is the heaviest ray निम्न में से सबसे भारी करण कौन सी है option से आपके gamma करण, x करण, alpha करण और beta करण तो आपको बताना है कि यहाँ पर सबसे भारी करण इन में से कौन सी है question number 19 का दोस्तो right answer होगा आपका option C alpha करण ठीक है इन में से दोस्तों सबसे भारी करण है वो कौन सी है alpha करण ठीक है अगले question के तरफ चलते है question number 20 question number 20 है which of the following gases is not a novel gas निम्न में से कौन सी gas उत्रकरष्ट गैस नहीं है ठीक है तो जल्दी से दोस्तों इस question का comment करके answer बताईए option से आपके helium, oxygen, organ और neon तो इन में से कौन सी gas ऐसी है जो कि उत्रकरष्ट गैस नहीं है ठीक है तो जल्दी दोस्तों question number 20 का right answer होगा आपका option B oxygen ठीक है अगले question के तरफ चलते हैं दोस्तों question number 21 और question number 21 है which vitamin gives strength to bones किस vitamin से हड़ियों को मजबूती मिलती है ठीक है तो question number 21 के options है vitamin D, vitamin C, vitamin A और vitamin B तो दोस्तों आप सभी को पता हुगा काफी simple question है कि vitamin D से हमारे हड़ियों को मजबूती मिलती है और vitamin D हमें कहां से प्राप्त होती है जल्दी से comment करके बताईए अगर आपको ये भी नहीं पता है तो फिर आपके तैयारी जो है वो बहुती मतलब अच्छे लेवल की नहीं है ठीक है vitamin D हमें किस से मिलती है जल्दी से comment करके बताईए अगला question है हमारा question number 22 और question number 22 है दोस्तो which instrument is used to see heavenly bodies ठीक है आकासी पिंडू को देखने के लिए कौन सा यंत्र प्रियोग में लाया जाता है options है तो दोस्तो आकासी पिंडू को देखने के लिए तो यहाँ पर question number 22 का right answer होगा option A अगला question है हमारा question number 23 question number 23 है दोस्तो dactylography dash का अध्यन है ठीक है options है आपके forensic, carbon dating, लिखावाट और fingerprints ठीक है तो आपको यहाँ पर बताना है दोस्तो की dactylography किसका अध्यन है options आपको बता चुका हूँ अगर आपको option पता है तो जिए दिशे comment box में comment कर दिया करें question number 23 का दोस्तो right answer होगा आपका option D fingerprint ठीक है question number 24 की तरफ चलते है question number 24 है lens is made up of ठीक है lens किसे बनता है options है आपके सामानी ग्लास पीरेक्स ग्लास flint ग्लास या फिर कोबाल्ट ग्लास तो दोस्तो लेंस जो बनता है वो बनता है flint ग्लास चे तो यहाँ पर question number 24 का right answer कौन सा होगा option C ठीक है चलिए अगले question के तरफ चलते हैं दोस्तो question number 25 का दोस्तो right answer होगा option B चलिए अगले question के तरफ चलते हैं दोस्तो हम question number 26 और question number 26 है हमारा greenhouse प्रभाव मुख रूप से बायू मंडल में ब्रद्धी की बज़े से है मतलब ऐसी कौन सी गैस की बायू मंडल में ब्रद्धी हो रही है जिसके प्रभाव से ग्रीन हाउस प्रभाव बढ़ता जा रहा है ठीक है तो question number 26 के options है nitrogen, carbon dioxide, ozone और carbon monoxide ठीक है question number 26 का दोस्तो right answer होगा option B CO2 यानि की carbon dioxide अगला question है हमारा question number 27 पत्यों में हरे सोरी पत्यों में मौजूद हरे रंके बढ़नक को कहते है ठीक है options है आपके butane, phycovaline, gentophyll और chlorophyll question number 27 का दोस्तो right answer होगा आपका option D chlorophyll ठीक है पत्यों के जो रंग हरा होता है वो chlorophyll के कारण ही होता है ठीक है चलिए अगला question है हमारा question number 28 लेकिन इससे पहले मैं आपसे एक छोटी सी request करना चाहूँगा कि आपने अगर वीडियो को like नहीं किया है तो वीडियो को like कर दें और अपने दोस्तों के साथ में इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा share जरूर करें और जिन्होंने भी अवी तक हमारी चैनल को subscribe नहीं किया है इस तरह सी यह सभी आपके options दिये गए है तो जल्दी से इस question का हमारे लिए right answer बता दीजिए तो दोस्तों inverter एक ऐसा उपकरण है जो कि दोस्तों DC2AC यानि कि direct current को alternate current में जो है वो परवर्तित करता है तो question number 28 का right answer होगा आपका option C DC2AC अगला question है हमारा question number 29 और question number 29 है दोस्तों potassium carbonate का सामानी नाम है the common name of potassium carbonate is options है सिरका, सोडा, वेक्न पाउडर और पोटास तो दोस्तों potassium carbonate का जो सामानी नाम है वो होता है दोस्तों potassium ठीक है तो question number 29 का right answer option D रहेगा अगला question है हमारा question number 30 और ये है दोस्तों 290 Kelvin का तापमान dash के लगभग बराबर होता है ठीक है 295 Kelvin का तापमान जो होता है वो कितने degree Fahrenheit के बराबर होता है question number 30 का right answer कौन सा होगा आपका option B ठीक है 71.33 degree Fahrenheit के बराबर होता है 295 Kelvin का तापमान तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में तब तक लिए नमस्कार जै हिन जै भारत